मध्य प्रदेश में सप्ताह के अंत तक तेज ठंड पड़ सकती है। बंगाल की खाड़ी में उठा साइक्लोन पश्चिम बंगाल के तट से टकराने की आशंका है, जिसमें ठंडक बढ़ेगी। इससे प्रदेश में बारिश नहीं होगी, लेकिन बर्फीली हवा चल सकती है। बंगाल की खाड़ी में उठा साइक्लोन यानी चक्रवात भारत की ओर तेजी से बढ़ रहा है। इसे सितरंग नाम दिया गया है। 25 अक्टूबर को इसके पश्चिम बंगाल के तट से टकराने की आशंका है। इस वजह से देश के कई हिस्सों में दिवाली के दौरान भारी बारिश के साथ 110 किलोमीटर घंटे की रफ्तार के साथ तेज हवाएं चलने का पूर्वानुमान है। बंगाल की खाड़ी में तीन साल बाद कोई चक्रवात आ रहा है। इससे पहले अक्टूबर 2018 में तितली साइक्लोन आया था। मध्य प्रदेश में बारिश तो नहीं होगी, लेकिन इस सिस्टम का असर यहाँ के तापमान पर असर डालेगा। इस दौरान दिन के तापमान में गिरावट आने के आसार हैं। मध्य प्रदेश में सुबह और शाम के समय हल्की ठंडक होने की है। मौसम विभाग के अनुसार अक्टूबर के अंतिम सप्ताह से पूरी तरह से ठंड आ सकती है। अगर हिमालय में अगले 24 घंटे बर्फबारी होती है और हवाएं नॉर्थ हो जाती है तो मध्य प्रदेश में ठंडक हो सकती है।